Hello friends, welcome back to my channel Chandni health expert. और कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खुश होंगे। और thank you for watching, subscribe, like, share and comment. तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो का टॉपिक है गोखरू, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। कुछ इस तरह से यह हर्ब होती है और इसके जो कांटे वाले फल होते हैं ना, तो इसे हमें यूज़ करना होता है। ये हर्ब हमें बहुत ईजिली हमारे खेतों में, हमारे गार्डन में बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाती है। तो ये कांटे वाले फलों को आप ले के छाँव में सुखा के इसकी पाउडर बना के यूज़ कर सकते हो। और ये बड़ा वाला गोखरू होता है, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। गोखरू जो है हमारे बॉडी को फिट रखने में, यौन शक्ति में इजाफा करता है, स्पर्म की क्वालिटीज़ बढ़ाता है। जेंट्स के लिए तो इसके बहुत ही ज़्यादा फायदे हैं। इसके सेवन से सेक्सुअल डिसऑर्डर और इनफर्टिलिटी जैसे प्रॉब्लम दूर हो जाते हैं। लेडीज जेंट्स ये दोनों ले सकते हैं। इसका बाद में फ़ायदा ये होगा कि वात, पित्त, सूजन, दर्द को ये कम करने का काम करता है। नाक से, कान से अगर खून बह रहा हो तो इसमें ये राहत देने का काम करता है। कफ को दूर करने के लिए यूरिन के सारे प्रॉब्लम क्लियर हो जाते हैं। ये इसकी टेस्ट भी बहुत अच्छी होती है। अगर किसी को किडनी स्टोन की प्रॉब्लम हो तो गोखरू बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, क्योंकि इसके फलों का चूर्ण और शहद को अगर हम मिला के सुबह शाम लेते हैं तो पथरी टूट के शरीर के बाहर निकलने में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। गोखरू का सेवन हम किस तरह से कर सकते हैं? गोखरू की पाउडर को अगर हम पानी में उबाल के पिए तो भी चलेगा। दूसरा इसका काढ़ा बना के भी हम पी सकते हैं। और गोखरू के ना बॉडी बिल्डिंग के लिए भी फ़ायदे होते हैं। ये स्किन के सारे प्रॉब्लम्स को क्लियर करता है। जेंट्स में बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इसका। ये हमारे ब्रेन के फंक्शन को एक्टिव करने का काम करता है। दिल की बीमारियों में भी ये मदद करता है। ये एंटी एजिंग एजेंट के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। लेडीज़ में जो पीसीओडी, पीसीओएस के प्रॉब्लम है वो भी ये क्लियर करता है। गोखरू के बीजों का काढ़ा अगर हम रात को पी पिए तो इससे यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की प्रॉब्लम दूर हो जाते हैं। गोखरू को पीस कर गर्म करके लेप उसका अगर सूजन पर लगा दिया जाए तो सूजन भी दूर हो जाती है। गोखरू और पाषाण भेद नाम का एक हर्ब है, उसका दोनों का मिलाकर अगर काढ़ा ले तो इससे हमारे जो किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है वो भी दूर हो जाती है। गोखरू का काढ़ा अगर हम डिलीवरी के बाद लेडीज़ को दें तो उनकी यूट्र गर्भाशय क्लीन करने में भी इसका बहुत बढ़िया रिजल्ट होता है। तो कैसे लगी वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा और गोखरू आप किस लिए यूज़ करोगे ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर करना ना भूलें।